इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। कोस्विट जी क्रीम एक combination दवा है जिसका इस्तेमाल तवचा पर बैक्टीरिया से होने वाला संक्रमन के इलाज के लिए किया जाता है। यह संक्रमन पैदा करने वाले microorganism के खिलाफ काम करके inflammation के लक्षणों जैसे की लालिमा, सूजन और खुजली को कम करता है। कोस्विट जी क्रीम केवल बाहरी अंगों के लिए है और इसे डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार इस्तेमाल किया जाना चाहिए। दवा की पतली परत को साफ और सूखे हाथों से त्वचा के केवल प्रभाविक शेत्रों पर लगाया जाना चाहिए। दवा लगाने से पहले और बाद में अपने हाथों को धोएं। अगर यह आपकी आँख, नाक, मूह या योनी में चला जाता है तो पानी से धोलें। लक्षनों में सुधार आने में कुछ सप्ताह तक का समय लग सकता है तो अपनी दवा को नियमित रूप से लेते रहें। दवा के बहतर असर को सुनिश्चित करने के लिए इलाज का कोस पूरा किया जाना चाहिए। अगर आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है या अधिक खराब हो जाती है तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। आम तोर पर यह एक सुरक्षित दवा होती है हाला कि इससे दवा लगाने के स्थान पर जलन, इरिटेशन, खुजली और लालपन जैसी समस्याएं आ सकती हैं। ये साइड इफेक्ट आम तोर पर हलके और आत्मसीमित होते हैं। गंभीर साइड इफेक्ट बहुत ही कम मामलों में होते हैं। अगर आपको इस दवा से ग्यात अलजी है, तो आपको इस दवा का इस्तिमाल करने से बचना चाहिए और इस थिती के बारे में डॉक्टर से परामर्ष करना चाहिए। इलाज के दौरान संक्रमित तवचा वाले अंगों को स्पर्श या स्क्राच न करें क्योंकि इससे इंफेक्शन और भी खराब हो सकती है या फैल सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकान पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद।